सो हे गाइस, कैसे हैं आप लोग? I hope आप सभी अच्छे ही होंगे। तो आज हम science से संबंधित प्रश्न को लेकर आए हैं और प्रत्येक प्रश्नों को विथ एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ बताएंगे, तो आप लोग वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, नोमेन एक डॉट डॉट का हिस्सा है। आपको बताना जो नोमेन लिखा गया है यहाँ पे नोमेन, ये नोमेन किसका हिस्सा है, किसका पार्ट है, ये आपको बताना है। ऑप्शन में दिया है दूरबीन, ट्रांसफार्मर, विकिरण मापी, धूप घड़ी। बता दे नोमेन धूप घड़ी का हिस्सा है। किसका? धूप घड़ी का हिस्सा है। अब आप बताइएगा धूप घड़ी क्या होता है, उसको हम दिखाएंगे। तो इसका आंसर पहले बता देते हैं, ऑप्शन डी हो जाएगा। तो नोमेन किसका पार्ट है, किसका हिस्सा है? तो धूप घड़ी का हिस्सा है। धूप घड़ी होता कैसे, यहाँ पे देखिए आप लोग, ये धूप घड़ी है। क्या है ये? धूप घड़ी है। यहाँ पे देखिए ये है नोमेन। क्या है? नोमेन। ये जो देख रहे हैं आप सुई, ये नोमेन है। और ये यहाँ पे है, ये डायल प्लेट है, ये चारों तरफ जो है ना ये प्लेट है। और ये जो है नोमेन शेडो, ये इसका शेडो है, चारों तरफ ये ब्लैक ब्लैक देख रहे हैं, ये शेडो है, ये नोमेन है और ये डायल प्लेट है। तो ये धूप घड़ी है। क्या है ये? धूप घड़ी है। और इसी धूप घड़ी का हिस्सा है नोमेन। तो प्रश्न पूछा गया था नोमेन किसका हिस्सा है, तो धूप घड़ी का। धूप घड़ी होता कैसे आपको बता दिए, आप इसे याद रखिएगा। आप बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न है, उस तरंग का आवर्तकाल ज्ञात कीजिए जिसकी आवृत्ति 400 हर्ट्ज है। पहला प्रश्न यहाँ से बनेगा कि आवृत्ति का मात्रक क्या होता है, तो याद रखिएगा आवृत्ति की मात्रक होता है हर्ट्ज। क्या होता है? हर्ट्ज। इसे आप लोग ध्यान में रखिएगा। उसके बाद प्रश्न पूछा गया यहाँ पे आवर्तकाल। आवर्तकाल बराबर होता है टाइम पीरियड, आवर्तकाल बराबर होता है वन बाय एफ, यानी कि वन बाय फ्रीक्वेंसी आवृत्ति। तो आपको यहाँ आवर्तकाल निकालना है तो टी इधर रहेगा ही, बराबर वन बाय एफ का मान, फ्रीक्वेंसी कितना दिया है 400, तो 400 नीचे हो जाएगा। जब 400 को एक से भाग दीजिएगा तो कितना आएगा, zero point zero zero two two five, तो इतना सेकेंड आ जाएगा। तो आवर्तकाल आ जाएगा zero point zero zero two five second, इसका आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। तो इस फॉर्मूला को आप याद रखिएगा, टाइम पीरियड बराबर होता है वन बाय एफ यानी कि फ्रीक्वेंसी आवृत्ति। यहीं से आप एफ का मान दिया हुआ था तो वन बाय फोर हंड्रेड जब डिवाइड कीजिएगा तो zero point zero zero two five आएगा, इसका आंसर ऑप्शन सी हो गया। तो इस फॉर्मूला को आप याद रखिएगा और आवृत्ति की मात्रा भी याद रखिएगा हर्ट्ज। प्रश्न है, बेकिंग सोडा किसके द्वारा तैयार किया जाता है? बेकिंग सोडा किसके द्वारा तैयार किया जाता है? याद रखिएगा sodium chloride N A C L plus N H three ammonia plus carbon dioxide C O two plus H two O, सबको मिलाइएगा ना तो बनेगा क्या? तो बनेगा N A H C O three Sodium bicarbonate plus ammonium chloride N H four C L, ammonium chloride. तो याद रखिएगा जब N A C L sodium chloride, ammonia, C O two, H two O को जब आपस में मिलाइएगा, रिएक्शन करवाइएगा तो बनेगा जो क्या, तो ये बेकिंग सोडा बनेगा। क्या बनेगा? बेकिंग सोडा, जिसे हम लोग खाने वाला सोडा कहते हैं, बेकिंग सोडा, साथ साथ अमोनियम क्लोराइड। क्या बनेगा? अमोनियम क्लोराइड। तो इसका आंसर क्या होगा? बेकिंग सोडा किसके द्वारा तैयार किया जाता है? ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, सोडियम क्लोराइड, अमोनिया और कार्बन डाइऑक्साइड के मध्य अभिक्रिया कराकर बेकिंग सोडा को तैयार किया जाता है। तो वो हमको लिखा दिया, आप इसे याद रखिएगा। ये सब ऑप्शन नहीं होगा, ये आंसर नहीं होगा, इसका आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस तत्व का उपयोग जल के उपचार शुद्धि के लिए किया जाता है? जल का उपचार या शुद्धि के लिए, जल को शुद्ध करने के लिए, जल को शुद्ध करने के लिए किसका हम लोग इस्तेमाल करते हैं? सबको पता होगा किसका, क्लोरीन का। किसका? क्लोरीन। तो पोटेशियम नहीं होगा, मैग्नीशियम भी नहीं होगा, लेड सीसा नहीं भी होगा। इसका आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। क्लोरीन का यूज हम लोग करते हैं जल को शुद्ध करने में, याद रखिएगा क्लोरीन। परमाणु संख्या सत्रह होता है। प्रश्न है निम्नलिखित में से कौन सा ऊर्जा का गैर पारंपरिक स्रोत है? पारंपरिक नहीं है, गैर पारंपरिक, जिसका हम लोग बार बार यूज कर सकते हैं। लकड़ी एक बार यूज करने के बाद दोबारा यूज नहीं कर सकते हैं, ये नहीं होगा। पेट्रोल ये भी नहीं होगा। कोयला ये तो होगा नहीं। इसका आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा पवन। पवन का आप कितना भी यूज कीजिए खत्म होने वाला नहीं है। पवन हो गया, सौर ऊर्जा हो गया, ये सब कभी खत्म होने वाला नहीं है, ठीक है। तो इस याद रखिएगा इसका आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। ये ऊर्जा के गैर पारंपरिक स्रोत में आएगा। पारंपरिक में लकड़ी, पेट्रोल, कोयला आएगा पारंपरिक में, लेकिन गैर पारंपरिक में पवन, सौर ऊर्जा ये सब आएंगे। प्रश्न है ध्वनि के वेग के संदर्भ में कौन सा कथन सही नहीं है, यानी गलत कथन को आपको चुनना है। किसको चुनना है? गलत कथन को। ऑप्शन में दिया आर्द्रता बढ़ने के साथ वायु में ध्वनि का वेग कम हो जाता है। वायु में ध्वनि का वेग दाब से स्वतंत्र होता है, दाब पर निर्भर नहीं करता, ये स्वतंत्र होता है, ये बात सही है। ध्वनि में, वायु में ध्वनि का वेग तापमान बढ़ने के साथ बढ़ता है, हाँ अगर तापमान बढ़े बढ़ेगा तो ध्वनि का वेग भी बढ़ेगा, ये भी सही है। वायु में ध्वनि का वेग आवृत्ति में परिवर्तन से प्रभावित नहीं होता, ये भी बात सही है, आवृत्ति से प्रभावित नहीं होता है। भैया तीनों सही है, गलत क्या है? गलत ये, इसका आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। आर्द्रता बढ़ने के साथ वायु में ध्वनि का जो वेग है वो कम नहीं होता है बल्कि अधिक होता है, बढ़ता है। आर्द्रता बढ़ने पर वायु में ध्वनि का वेग भी अधिक होगा, बढ़ेगा, कम नहीं होगा। यहाँ पे कम दिया था, यही गलत था, गलत को चुनना था, तो आपका आंसर ऑप्शन ए हो गया। निम्नलिखित में से किस तकनीक का उपयोग करके पेट्रोलियम को शोधन किया जाता है? तो याद रखिए ये प्रश्न बहुत बार हम पूछा गया है। पेट्रोलियम को शुद्ध करना है, किसको? पेट्रोलियम को हमको शुद्ध कर <coughs> पेट्रोलियम को शुद्ध करना, शोधन करना उसको, तो किसके द्वारा? वाष्पीकरण। तो याद रखिएगा इसका आंसर होगा परभाजी आसमान। परभाजी आसमान के द्वारा पेट्रोलियम का शोधन किया जाता है। तो इसका आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी, परभाजी आसमान। वाष्पीकरण नहीं होगा, पृथक्कारीकृत नहीं होगा, ऊर्ध्वपातन नहीं होगा। तो इस प्रश्न का आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। याद रखिएगा पेट्रोलियम का शोधन परभाजी आसमान विधि द्वारा होता है। आवर्त सारणी के समूह में, ये मान चलिए आवर्त सारणी है, ठीक है, कताबर सारणी के समूह में नीचे जाने पर, यानी नीचे जाने पर निम्नलिखित में से कौन नहीं बढ़ता है? परमाणु त्रिज्या, धात्विक गुण, संयोजकता, तत्वों में कोषों की संख्या। तो याद रखिएगा आवर्त सारणी में ऊपर से नीचे जाने पर परमाणु त्रिज्या बढ़ता है, धात्विक गुण भी बढ़ता है और तत्व में कोष की संख्या भी बढ़ता है, लेकिन संयोजकता नहीं बढ़ता, संयोजकता नहीं बढ़ता है, ये घटता है। याद रखिएगा ये बाएं से दाएं जाने पर बढ़ता है, लेकिन ऊपर से नीचे आने पर घटता है, इसलिए इसका आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। बाकी तीनों बढ़ता है, आप तीनों का नाम याद रखिएगा। पीके रिएक्टर में वह घटक कौन सा है जो श्रृंखलन अभिक्रिया को नियंत्रित करता है? नियंत्रित करता नाभिकीय रिएक्टर में बोरोन और कैडमियम का छड़, बोरोन और कैडमियम का छड़ नियंत्रित करता है नाभिकीय रिएक्टर में। तो मंदक नहीं होगा, मंदक के रूप में हम क्या यूज करते हैं? ग्रेफाइट और डी टू ओ, भारी जल। शीतलक नहीं होगा, ईंधन नहीं होगा। इसका आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, नियंत्रक छड़। और नियंत्रक छड़ के रूप में किसका उपयोग करते हैं? बोरोन और कैडमियम का छड़, दोनों को याद रखिएगा। में से कौन सी एक हिमपोषित नदी है? हिमपोषित समझते हैं, हिम से निकलता है हिमपोषित नदी। गोदावरी, गोदावरी तो ये कहाँ? महाराष्ट्र के त्रयंबक श्रेणी से निकलता है, महाराष्ट्र के त्रयंबक, त्रयंबक श्रेणी से निकलता है गोदावरी नदी। यमुना नदी, ये यमुनोत्री ग्लेशियर, यमुनोत्री बंदरपूंछ, यमुनोत्री ग्लेशियर बंदरपूंछ, तो यहाँ से निकलता है। यहाँ तो बर्फ ही बर्फ, बर्फ है, तो इसका आंसर ये होगा, यमुना हो जाएगा। बाकी नर्मदा कहाँ से निकलती है? ये अमरकंटक सो, ये मध्य प्रदेश का अमरकंटक से निकलती है नर्मदा नदी। और कावेरी ये ब्रह्मगिरी पहाड़ी कर्नाटक से निकलती है, ब्रह्मगिरी। ये चारों को याद रखिए कहाँ से निकलती है, उद्गम स्थान, यहाँ से प्रश्न पूछा जाता है। तो गोदावरी नदी का उद्गम स्थान त्र्यंबक श्रेणी महाराष्ट्र, यमुना नदी का यमुनोत्री बंदरपूंछ, नर्मदा नदी का अमरकंटक मध्य प्रदेश और ब्रह्मगिरी ये कावेरी कर्नाटक। आप सब याद रखिएगा, इसका आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। दक्कन का पठार आकार में कैसा है? दक्कन का पठार ये अपना इंडिया है, मान के चलिए, ये, ये है आपका दक्कन का पठार। तो ये किस आकार का है ये? तो ये अंडाकार नहीं है, आयताकार नहीं है, वर्गाकार नहीं है। इसका आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा त्रिभुजाकार। दक्कन के पठार का आकार कैसा है? त्रिभुजाकार है। इसका आंसर ऑप्शन सी हो गया। तो फ्रेंड्स आज का प्रश्न बस यहीं तक था। Thanks for watching video, धन्यवाद। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ।